जारखन की राजधानी राची में मलेशिया की एक बाइस साल की महिला में कोरोना वाइरस संक्रमन की पुष्टी हुई है इस COVID-19 संक्रमन मलेशियाई महिला को खेलगाओं से रिम्स लाने के लिए डॉक्टर और प्रसाशन को करीब तीन घंटे का ड्रामा जहेलना पड़ा दरसल महिला को लाने के लिए रिम्स प्रबंधन ने अम्बुलेंस खेलगाओं भेज दी थी लेकिन महिला अकेले आने को तयार ही नहीं हो रही थी महिला पती के साथ अस्पताल आना चाहती थी जबकि प्रसाशन की टीम और रिम्स के डॉक्टर उसे अकेले रिम्स लाना चाहते थे क्योंकि महिला के पती की कोरोना की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी लेकिन करीब तीन घंटे के प्रयास के बाद युवती अपने पती के साथ रिम्स के ट्रॉमा सेंटर कहुंची जिसके बाद प्रसाशन ने पती को वापस खेलखाओं भेज दिया आपको बता दें कि हिंद पीडी के जिस जगह से तबलीकी जमात से जुड़ी ये कोरोना संक्रमित महिला मिली है वहां से करीब तीन किलोमीटर के एरिया में हर व्यक्ति की स्क्रीनिंग की जा रही है और इस दौरान घर-घर जाकर कोरोना लक्षनों की परताल की जा रही है NEWSDISK